ओम पूर्णमदः पूर्णमिदं पूर्णात् पूर्णमुदच्यते पूर्णस्य पूर्णमादाय पूर्णमेवावशिष्यते। ओम शांति शांति शांति। राजा बलि का एक अद्भुत प्रसंग आता है योग वशिष्ठ में। गुरु वशिष्ठ श्री राम जी को इस इस दृष्टांत को उनको समझा रहे हैं। श्री राम जी के माध्यम से वो हमें समझा रहे हैं कहें तो। असुर राजा थे राजा बलि। उनका तीनों लोकों में एक, एक छत्र राज्य था, देवताओं में, मनुष्य में और असुरों में। अर्थात इंद्रिय सुख के मामले में या भौतिक सुखों के मामले में कहीं कोई भी कोई बाधा नहीं थी। यानी वो उनको एक अद्भुत सुख मिल रहा था, इनसे सुख का अनुभव कर रहे थे, वो भी एक दो दिन नहीं, एक एक दो साल नहीं, अनंत समय से। और जिस सुख की कल्पना करना सामान्य व्यक्ति के बुद्धि से की कल्पना से परे है, वो सुख उन्हें मिल रहा था। फिर भी वो कह रहे हैं कि मुझे वो परम तृप्ति नहीं मिल पा रही है इन इन तीनों लोगों के सुख से। क्योंकि परम तृप्ति परम तृप्ति का तात्पर्य है त्रिगुणों से अलग हो जाना, त्रिगुणातीत हो जाना। और जो तीन गुणों में सीमित सुख हैं वो हमेशा क्या है, वो अगर सी, सीमित है तो सीमित ही है, असीमित तो हो नहीं सकते हैं। तो वो कह रहे हैं कि राजा बलि कह रहे हैं कि वो ऐसा कौन सा ऐसा कार्य है या ऐसा ऐसा कौन सी क्रिया है कि जिसके माध्यम से मैं परम तृप्ति या परम शांति को पालूं। यानी उन्हें अरुचि होने लगी है इनसे। जबकि वो कह रहे हैं, इसके बाद में उन्होंने क्या किया, अपने महल के सबसे ऊपरी तल पर जाकर के, टॉप फ्लोर में जाकर के, के एकांत में बैठ करके वो चिंतन मनन कर रहे हैं कि कह रहे हैं कि बीते हुए कल के समान में आज भी उसी तरह का, का जो क्रियाकलाप है उसे करना, उसे करो। यानी कि सुबह उठो, नहाओ, भोजन करो, दिन की भौतिकता, दिन में भौतिकता को जोड़ो, रात को खाओ, सो जाओ, अपने प्रिय संबंधियों को आलिंगन करो और इन्हीं इंद्रिय सुखों में निरंतर डूबे रहो। और अगले दिन फिर वही जो क्रियाकलाप है, यही कार्यक्रम निरंतर चलता रहता है। वो कह रहे हैं कि ये जो इंद्रिय सुख है तभी तक ये अच्छे लगते हैं जब तक व्यक्ति का मन अज्ञान से ढका रहता है, यानी भ्रम एक प्रकार का, और उसका जो विवेक है, विवेक शक्ति है, वो पूर्ण रूप से छुपी रहती है। और इसी अज्ञान के कारण इसी अज्ञान के कारण में व्यक्ति बीते हुए कल की तरीके से आज भी वही वही कार्यक्रम में लगे रहता है। तात्पर्य है कि बस एक घिसा पिटा जो जीवन है वो जी रहे हैं। जीवनचर्या उदासी से भरा हुआ है।
कह रहे हैं ये बुद्धिमान लोगों के लिए बहुत लज्जा की बात है, जबकि जो वो अभी भौतिकता में ही संलग्न है, वो तो कहते हैं कि यही हमारे लिए सर्वश्रेष्ठ है। राजा बलि कहते हैं कि बार बार व्यक्ति अज्ञान में डूब कर करके अपने प्रिय, अपने प्रियजनों को आलिंगन करता है मोह के कारण में, आसक्ति के कारण में, काम वासना के कारण में, और वही इंद्रिय सुखों को वो अपने दैनिक जीवन का क्रियाकलाप बना लेता है, जबकि इसके पीछे कोई उद्देश्य नहीं है, कोई परम लक्ष्य नहीं है उसके पास में, और वही पुराना जो ढर्रा है उसी में निरंतर घूमते रहते हैं। इनसे अरुचि होने के बदले उसमें ही आसक्ति रहती है। ये कारण क्या है? ये अज्ञान का कारण है, मोह का कारण है। लेकिन जो बुद्धिमान है, बुद्धिमान को इस पर बार बार विचार करना चाहिए। तो तुरंत बलि को ये याद आई कि मेरे पिता विरोचन ने मुझे एक बार क्या बोला था, क्योंकि राजा बलि ने अपने पिता विरोचन से एक बार पूछा था कि पिताजी, ये जो संसार के भोग हैं ये तो अरुचिकर लगने लग गए हैं रोज ही रोज, तो वो जहाँ परम तृप्ति मिलती है, परम शांति मिलती है, वो कौन सा ऐसा धाम है या वो कार्य है कि मैं उसे उसे पाने का प्रयत्न करूं। तात्पर्य है कि जब राजा विरोचन ने पता नहीं कब उनको उपदेश दिए होंगे, तो रा, राजा बलि को अब वो स्मृति याद आ गई। ठीक ऐसे ही प्रत्येक व्यक्ति के जीवन में अगर उसने सत्संग का श्रवण किया है तो आने वाले समय में कभी भी उसके लिए वो लाभदायक हो सकता है। यानी कि अल्प मात्रा में किया गया जो प्रयास है इस मार्ग में, वो कभी भी असफल नहीं जाता है। और व्यक्ति के जीवन में वो क्षण अवश्य आता है कि जब कि वो विचार करता है कि मेरे जीवन का जो लक्ष्य है वो लक्ष्य क्या है, उससे मुझे पाने का प्रयत्न करना चाहिए। तो कथा कहती है आगे को राजा बलि विचार में डूबते, आध्यात्मिक विचार में, आत्मविचार में डूबते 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 अंत में वो समाधिस्थ हो गए। अर्थात उनका जो चित्त था, जो चित्त वासनाओं से, जो अशुभ वासनाएं थीं, उन वासनाओं से पूर्ण रूप से धुल गया था।